नमस्कार, मैं हूं SAURABH SHRIVASTAV। uttar pradesh में samajwadi party के दिग्गज नेता और रामपुर से विधायक azam khan को लेकर इस वक्त की बड़ी खबर सामने आ रही है। दरअसल ये उम्मीद जताई जा रही थी कि इस बार दो साल बाद azam khan Eid के मौके पर जेल से बाहर होंगे और Eid का त्यौहार वो अपने परिवार वाले और अपने समर्थकों के साथ मनाएंगे, लेकिन azam khan की इस उम्मीदों पर पानी फिर गया है, क्योंकि कोर्ट ने जमानत अर्जी की जो अगली सुनवाई की तारीख तय की है वो चार मई को है और उम्मीद जताई जा रही है चांद दिखने के हिसाब से कि Eid जो है पूरे देश भर में तीन मई को मनाई जाएगी। तो azam khan को एक यो उम्मीद थी, क्योंकि लगातार जिस तरीके से azam khan के मुकदमों में सुनवाई हो रही थी, लगभग बहत्तर मुकदमे उनके ऊपर थे, जिनमें से इकहत्तर मुकदमों में उनके जमानत मिल चुकी है। एक मुकदमा जो शत्रु संपत्ति से जुड़ा हुआ है, उस मुकदमे में हाई कोर्ट से जमानत की अर्जी जो है, अ, कोर्ट ने सुनवाई करते हुए फैसला सुरक्षित रखा था और ये उम्मीद जताई जा रही थी कि Eid के पहले कोर्ट इस पे फैसला दे देगा और azam khan को जमानत मिल सकती है, यानी कि वो Eid के मौके पर अपने परिवार वालों के साथ लंबे वक्त बाद होंगे। लेकिन जिस तरीके से कोर्ट ने अगली तारीख तय की है उसके हिसाब से यह कहा जा सकता है कि azam khan की इस बार की जो Eid है वो भी जेल में ही बीतने वाली है। हम आपको बता दें कि azam khan को लेकर ये बड़ी खबर है, क्योंकि लगातार azam khan के जो समर्थक है वो इस उम्मीद में थे कि azam khan इस बार जेल से बाहर होंगे। हम आपको बता दें, यूपी सरकार ने इलाहाबाद हाईकोर्ट में अर्जी दाखिल कर कहा है कि azam khan की जमानत पर उसे कुछ नए तथ्य पेश करने हैं। नए तथ्यों को पेश करने के लिए कोर्ट से मोहलत मांगी गई है। तो कहीं ना कहीं इस पूरे मामले में यूपी सरकार की तरफ से अड़ंगा लगाया गया है कि कोर्ट में azam khan से जुड़े मामलों को लेकर के नए तथ्य यूपी सरकार अब पेश करेगी, जिसके लिए कोर्ट से मोहलत मांगी गई। हम आपको बता दें, यूपी सरकार की इस अर्जी को हाई कोर्ट ने मंजूर किया। यूपी सरकार के नए पक्ष के जानने के लिए azam khan की जमानत अर्जी पर अब अगली सुनवाई चार मई को इलाहाबाद हाई कोर्ट में की जाएगी। हम आपको बता दें, जजमेंट रिजर्व होने के बावजूद कोर्ट फिर से सुनवाई करेगी। जजमेंट रिजर्व होने के पाँच महीने बाद हाई कोर्ट फिर से सुनवाई करेगी। चार दिसंबर दो हज़ार इक्कीस को सुनवाई पूरी होने के बाद कोर्ट ने अपना जजमेंट रिजर्व रखा था, यानी कोर्ट ने अपना पूरा सुनवाई शुरू करने के बाद कोर्ट ने अपना फैसला कर लिया था और सुरक्षित रखा था, जिसपे अब तारीख पे इसका बड़ा आने वाला था कोर्ट की तरफ से जजमेंट कि azam khan के केस में क्या जजमेंट है। लेकिन अब तारीख बढ़ गई। हम आपको बता दें, अब कई महीने बीतने के बावजूद जजमेंट नहीं आने पर azam khan की तरफ से सुप्रीम कोर्ट में इसी हफ्ते अंतरिम बेल अर्जी को की दाखिल की गई है। सुप्रीम कोर्ट ने सुनवाई होने से पहले ही यूपी सरकार ने एक बार फिर बड़ा कानूनी दांव जो है वो खेल दिया है, जिसके चलते azam khan के जेल से बाहर आने की जो एक उम्मीद थी वो अब कहीं ना कहीं उस उम्मीद पर पानी फिरता हुआ दिखाई दे रहा है। हम आपको बता दें, चार मई को जस्टिस राहुल चतुर्वेदी की बेंच में फिर से सुनवाई होगी। दोबारा सुनवाई होने की वजह से जेल में ही azam khan भी Eid, अब की बार का Eid मनाएंगे। हम आपको बता दें कि azam khan लंबे वक्त से जेल में बंद है। अगर देखा जाए तो 26 महीने से भी ज़्यादा का वक्त हो चुका है, यानी कि अब लगभग लगभग ढाई साल का वक्त हो गया है जब azam khan sitapur jail में बंद है। इस दौरान उनकी तबीयत भी कई बार बिगड़ी थी और अब जब ये उम्मीद लगाई जा रही थी कि azam khan कुछ दिनों बाद जेल से बाहर आएंगे, तो अब azam khan की सुनवाई की जमानत अर्जी पर जो सुनवाई थी वो टल गई है। साथ ही यूपी सरकार ने azam khan को जेल में के अंदर रखने के लिए एक नया पैतरा भी खेल दिया। हम आपको बता दें, azam khan के, के ऊपर जितने मुकदमे लगे उन ज़्यादातर मुकदमों में उनको जमानत मिल चुकी है। सिर्फ एक शत्रु संपत्ति का मुकदमा है जिसमें अभी सुनवाई हो चुकी है। कोर्ट ने अपना फैसला सुरक्षित रखा था, लेकिन अब चार मई को सुनवाई होगी और उम्मीद है कि देश में तीन मई को Eid मनाई जाएगी। ऐसे में अब ये कन्फर्म हो कहा जा सकता है, ये खबर पक्की हो चुकी है कि इस बार की Eid भी azam khan की सलाखों के पीछे बीतने वाली है।